Hello friends, L G R study inter के इस महत्वपूर्ण वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम eps यानी कि उद्यमिता के अति महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को देखने वाले हैं, जो कि आपके इंटरमीडिएट ट्वेल्थ बोर्ड एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो अगर आप भी इस बार ट्वेल्थ बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं और entrepreneurship that means उद्यमिता के अति महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का रिवीजन करना चाहते हैं तो आज के इस वीडियो में बताए गए एक एक क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा, क्योंकि आपको बता दें कि यहाँ से बहुत सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको आपके बोर्ड एग्जाम में डायरेक्ट जो है पूछने की संभावना है, तो काफ़ी महत्वपूर्ण होने वाला है आज का यह सेशन आप लोगों के लिए। चलिए शुरू करते हैं। आज का जो यहाँ पर आपका फर्स्ट महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, क्वेश्चन के द्वारा यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि प्रारंभिक रहतियाँ हैं, प्रारंभिक रहतियाँ जो है निम्नलिखित में से किसे आप कह सकते हैं। तो एक का यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही होगा। याद रखेंगे कोष का प्रयोग करना ही प्रारंभिक रहतियाँ कहलाती हैं, ये आप याद रखेंगे। आगे बढ़ेंगे और देखेंगे यहाँ पर अपने दो नंबर अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि उद्यमी के दायित्व हैं, जो उद्यमी होते हैं उनका दायित्व क्या होता है। तो दो का यहाँ पर आपका डी ऑप्शन सही होगा। याद रखेंगे उनका जो दायित्व है वो समाज के प्रति भी होता है, सरकार के प्रति भी होता है और पर्यावरण के प्रति भी होता है। जो उद्यमी व्यक्ति होते हैं उनका दायित्व इन तीनों के प्रति होता है। तो डी ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल जो है सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखेंगे यहाँ पर अपने तीन नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को पूछा जा रहा है कि निम्न में से निम्न में कौन सा अवसर का प्रकार है, अवसर का प्रकार निम्नलिखित में से कौन है। तो तीन का यहाँ पर आपका जो सही आंसर होगा वो सी होगा। That means याद रखेंगे पर्यावरण में विद्यमान अवसर यहाँ पर आपका बिल्कुल जो है सही आंसर होगा, जो कि अवसर का एक प्रकार है। आगे बढ़ेंगे, देखेंगे सभी साथी अपने चार नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को पूछा जाए कि परियोजना तैयार की जाती है, परियोजना जो है किसके द्वारा तैयार की जाती है। तो चार का यहाँ पर आपका डी ऑप्शन सही होगा, इनमें से सभी सॉरी इनमें से कोई नहीं। आपको बता दें कि यहाँ पर आपका इनमें से कोई न तो परियोजना जो है न तो प्रवर्तकों द्वारा तैयार किया जाता है, न ही प्रबंधकों द्वारा, न ही उद्यमियों के द्वारा। आगे हम लोग बात करेंगे कि आखिर परियोजना किसके द्वारा तैयार की जाती है, आगे हमने वो क्वेश्चन भी लिया है, तो लास्ट तक बने रहिए, काफी महत्वपूर्ण होगा। यहाँ पर पांच नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि परियोजना प्रतिवेदन सारांश है, किसका ये प्रतिवेदन सारांश होता है। परियोजना जो होता है, जो प्रोजेक्ट्स होता है, वो किसका प्रतिवेदन सारांश होता है। तो पांच का यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा वो डी होगा। That means याद रखेंगे ये सभी तथ्यों का, सूचनाओं का और विश्लेषण का ये क्या होता है, सारांश होता है। कौन चीज, तो परियोजना। ठीक है, परियोजना प्रतिवेदन जो है तथ्य, सूचनाओं और विश्लेषण का सारांश होता है, ये समरी होता है। आगे बढ़ेंगे, और देखेंगे अपने छः नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन, विकास की गिरती स्थिति में कैसा स्थिति आपको देखने को मिल सकता है। अगर विकास का स्थिति गिर रहा होगा तो उसमें से निम्नलिखित, तो इस स्थिति में निम्नलिखित में से कौन सा आपको कंडीशन देखने को मिलेगा। तो छह का यहाँ पर आपका जो सही आंसर होगा वो डी होगा, उपयुक्त सभी। जब विकास की स्थिति गिर रही होती है तो याद रखेंगे उद्यम अपने, उद्यम मतलब जो बिजनेसमैन होते हैं, जो व्यक्ति उद्यमी होते हैं, अपने आप को जीवित रखना कठिन पाता है। सही बात है, अगर विकास ही क्या हो जाए, गिर जाए तो फिर जो बिजनेसमैन है उसको तो दिक्कत आएगा ही आएगा। उद्यम को तेज गति से हानियां होती हैं, सही बात है, बिजनेसमैन को तेज गति से हानि होगी, घाटा होगा उनको। उद्यम दुकान बंद करने को अच्छा मानता है, जब बिक्री बंद हो जाए, कम हो जाए, तो उस टाइम पे वो सोचते हैं कि दुकान ही हम क्या कर दें, बंद कर दें। तो उपयुक्त सभी उस स्थिति देखने को मिलती हैं, ये आप याद रखेंगे। आगे बढ़ेंगे, देखेंगे सभी साथी अपने सात नंबर क्वेश्चन को पूछा जाए कि एकीकरण से अभिप्राय है, एकीकरण का क्या मतलब है। तो सात का यहाँ पर आपका बी ऑप्शन याद रखेंगे, बाह्य विस्तार, बाहरी विस्तार। अगर हम अपना विस्तार जो है अपने देश से बाहर भी करते हैं तो क्या कहलाएगा, एकीकरण कहलाएगा। आगे बढ़ेंगे सभी साथी देखेंगे अपने आठ नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि सामान्यतः विविधीकरण जो है वर्गीकृत किया जाता है किस आ, कितने तरीकों में, विविधीकरण जो है कितने तरीकों में वर्गीकृत किया जाता है, बांटा जाता है, ये आपको बताना है। तो आठ का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो सी होगा। That means याद रखेंगे चार तरीकों में विविधीकरण को वर्गीकृत किया जाता है। सभी साथी देखेंगे अपने नौ नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि मूल्य नीति होती है किसके पक्ष में, मूल्य नीति जो है किसके पक्ष में होती है। तो नौ का यहाँ पर आपका डी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे सभी के पक्ष में, उपभोक्ता के पक्ष में भी होता है, सरकार के पक्ष में भी होता है, और यहाँ पर जो आपका अगला ऑप्शन है सी ऑप्शन, उत्पादन निर्माता के पक्ष में भी होता है, उत्पाद निर्माता जो प्रोडक्ट बनाते हैं उसके पक्ष में भी होता है। तो सभी के पक्ष में आ, आ, ये आपका डी ऑप्शन बिल्कुल जो है सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे दस नंबर क्वेश्चन को देखेंगे। अगर आप लोग अभी तक इंटरमीडिएट बोर्ड एग्जाम के बेहतर तैयारी के लिए हमारे मोबाइल ऐप को डाउनलोड नहीं किए हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मोबाइल ऐप का लिंक मिल जाएगा, तो वहां से मोबाइल ऐप आप लोग जरूर डाउनलोड कर लीजिएगा, या नहीं तो सिंपली प्ले स्टोर पर आप सर्च कीजिएगा L G R study app, तो वहां से भी आप लोगों को मोबाइल ऐप मिल जाएगा, तो वहां से भी आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण मोबाइल ऐप है, वहाँ से आप लोगों को सभी सब्जेक्ट के most important objective question, subjective question, quick revision notes, class notes और मॉडल पेपर का पी डी एफ बिल्कुल फ्री में मिल जाएगा, और ऑनलाइन टेस्ट भी आप लोग बिल्कुल फ्री में दे सकते हैं। तो जितने भी साथी मोबाइल ऐप डाउनलोड नहीं किए हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मोबाइल ऐप का लिंक मिलेगा, तो वहाँ से जरूर आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। दस नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में से अस्थायी लागत का उदाहरण है। अस्थायी लागत का उदाहरण कौन है? तो दस का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन जो है सही होगा, याद रखेंगे। कार्यालय प्रबंधन का वेतन, जो कार्यालय प्रबंधक होते हैं उसको जो आप वेतन देते हैं वो एक अस्थायी लागत होता है, वो फिक्स होता है कि प्रत्येक महीना हमें इतना देना ही देना है। आगे बढ़ेंगे सभी साथी देखेंगे अपने ग्यारह नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन को। ग्यारह नंबर क्वेश्चन के द्वारा आपसे पूछा जा रहा है कि I D B I किस वर्ष स्थापित की गई। I D B I D B I was established in the year, I D B I किस वर्ष स्थापित की गई? तो ग्यारह का यहाँ पर जो आपका सही जो है आंसर होगा वो सी होगा। That means याद रखेंगे उन्नीस सौ चौंसठ यहाँ पर आपका बिल्कुल जो है सही आंसर हो जाएगा। सभी साथी देखेंगे अपने बारह नंबर क्वेश्चन। बारह नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि F S C act Bharat में किस वर्ष पारित किया गया। F S C act in India was passed in the year, किस साल इस एक्ट को पारित किया गया? तो बारह का यहाँ पर आपका डी ऑप्शन जो है सही होगा, उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। आगे बढ़ेंगे सभी साथी देखेंगे अपने जो तेरह नंबर क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि ब्रह्मांड बतलाता है, ब्रांड ब्रांड जो है सॉरी ब्रांड जो है वो क्या बतलाता है आपको? तो आपको पता होना चाहिए कि ब्रांड चिन्ह, डिजाइन और नाम सभी बताने का काम करता है। तो डी ऑप्शन इनमें से सभी आपका बिल्कुल जो है सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे सभी साथी देखेंगे अपने जो चौदह नंबर क्वेश्चन है, पूछा है कि वर्तमान उत्पादन वास्तव में है, वर्तमान उत्पादन जो है, वर्तमान में जो उत्पादन हो रही है वो वास्तव में कैसा है? तो चौदह का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो बी होगा। That means याद रखेंगे अप्रत्यक्ष उत्पादन है, इनडायरेक्ट प्रोडक्शन आप बोल सकते हैं। आगे बढ़ेंगे और सभी साथी देखेंगे अपने जो पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि प्रबंधन प्रबंध का सामाजिक उत्तरदायित्व है, प्रबंध का सामाजिक उत्तरदायित्व निम्नलिखित में से किसके प्रति होता है? तो पंद्रह का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही होगा, सभी के प्रति। किसके प्रति? सभी के प्रति होता है सामाजिक जो उत्तरदायित्व है वो। आगे बढ़ जाएंगे सभी साथी देखेंगे अपने सोलह नंबर क्वेश्चन। सोलह नंबर क्वेश्चन के द्वारा यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि चलों का प्रयोग प्रायः तकनीकी योगदान के लिए किया जाता है। चलों का प्रयोग जो है प्रायः तकनीकी योगदान के लिए किया जाता है, कितने तकनीकी योगदान के लिए? तो यहाँ पर आपका जो सोलह का सही आंसर होगा वो सी होगा। That means याद रखेंगे चार यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे सभी साथी अपने देखेंगे सत्रह नंबर क्वेश्चन को, पूछा जाए कि भारत निवेश कोष द्वारा स्थापित किया गया, भारत निवेश कोष द्वारा स्थापित किया गया किस चीज़ों को? तो सत्रह का यहाँ पर आपका बी ऑप्शन जो है सही होगा, याद रखेंगे।
ग्रीन ग्रिंडले बैंक को। ग्रिंडले बैंक को जो है भारत निवेश कोष के द्वारा स्थापित किया गया था। आगे बढ़ेंगे, सभी साथी देखेंगे अपने जो अट्ठारह नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि उद्यमी पूंजी में रहता है, उद्यमी पूंजी जो होते हैं उसमें क्या रहता है। तो अठारह का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे उच्च जोखिम, बहुत ही अधिक जोखिम हो, होता है उसमें, ये आप याद रखेंगे। आगे बढ़ेंगे, सभी साथी देखेंगे अपने जो है उन्नीस नंबर क्वेश्चन के द्वारा आपसे पूछा जा रहा है कि अंशदान के लिए निम्नलिखित में से कौन सही होगा। तो उन्नीस का यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही होगा, बिक्री घटाव परिवर्तनशील लागत जो है अंशदान के लिए यहाँ पर आपका बिल्कुल जो है सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, देखेंगे अपने जो है बीस नंबर क्वेश्चन को। बीस नंबर क्वेश्चन के द्वारा पूछा जा रहा है कि सम माइनस विच्छेदन सम विच्छेदन बिंदु बराबर क्या होता है। तो बीस का जो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा वो ए होगा। That means याद रखेंगे स्थिर लागत बट्टे लाभ माइनस मात्रा अनुपात, यहाँ पर आपका बिल्कुल जो है सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, सभी साथी देखेंगे इक्कीस नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन। इक्कीस नंबर क्वेश्चन के द्वारा आपसे पूछा जा रहा है कि आदर्श चालू अनुपात होता है, आदर्श चालू अनुपात जो है वो कितना होता है, आइडियल करंट रेशियो क्या होता है। तो इक्कीस का यहाँ पर आपका ए ऑप्शन जो है सही होगा, दो अनुपात एक होता है, ये आप याद रखेंगे। आगे बढ़ेंगे और सभी साथी देखेंगे अपने जो बाईस नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। बाईस नंबर क्वेश्चन के द्वारा यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि स्थिर लागत में शामिल रहता है, स्थिर लागत में कौन शामिल रहता है। तो बाईस का यहाँ पर आपका डी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे कारखाना की लागत जो है स्थिर लागत में शामिल की जाती है, ये आप याद रखेंगे। आगे बढ़ेंगे, तेईस नंबर क्वेश्चन को सभी साथी ध्यान से देखने का कोशिश करेंगे। पूछा जा रहा है कि परियोजना आकलन होता है, परियोजना आकलन जो है वो निम्नलिखित में से किस में होता है। तो तेईस का यहाँ पर आपका सी ऑप्शन सही होगा, याद रखेंगे लाभदायक विश्लेषण यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ेंगे, सभी साथी देखेंगे अपने जो चौबीस नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पूछा जा रहा है कि आधुनिकीकरण का सुधारता है, सॉरी आधुनिकीकरण सुधारता है, किसको सुधारने का काम करता है आधुनिकीकरण। तो चौबीस का यहाँ पर जो आपका सही आंसर होगा वो डी होगा। That means याद रखेंगे क्षमता को, किसको, क्षमता को सुधारने की जो है काम करता है आधुनिकीकरण। आगे बढ़ते हैं और पच्चीस नंबर क्वेश्चन को सभी साथी ध्यान से देखने की जो है आ, कोशिश करेंगे। यहाँ पर जो है पच्चीस नंबर महत्वपूर्ण क्वेश्चन के द्वारा आपसे जो है पूछा जा रहा है, ध्यान से समझने की कोशिश करेंगे। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है कि ऊर्जा आर टेरी के अनुसार, सॉरी जॉर्ज आर टेरी के अनुसार परियोजना के प्रकार होते हैं। परियोजना के प्रकार कितने होते हैं जॉर्ज आर टेरी के अनुसार? तो यहाँ पर पच्चीस का जो आपका सही आंसर होगा वो सी होगा। That means याद रखेंगे चार होते हैं। परियोजना के प्रकार कितने होते हैं? चार होते हैं। किसके अनुसार? जॉर्ज आर टेरी के अनुसार। इंटरमीडिएट बोर्ड एग्जाम के बेहतर तैयारी के लिए अगर आप अभी तक हमारे मोबाइल ऐप को डाउनलोड नहीं किए हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मोबाइल ऐप का लिंक मिल जाएगा, तो वहां से मोबाइल ऐप आप लोग जरूर जो है डाउनलोड कर लीजिएगा, जिस पर आपको सभी सब्जेक्ट के most important objective question, subjective question, quick revision notes, class notes और मॉडल पेपर का पी डी एफ आपको मिल जाएगा। चलिए आज के लिए इतना ही रखेंगे। आज का वीडियो कैसा लगा कमेंट के माध्यम से जरूर बताइएगा, और जितना भी साथी अगर सेकेंड पार्ट देखना चाहते हैं, इसका इसका अगला वीडियो भी देखना चाहते हैं तो कमेंट में लिख दीजिएगा सेकेंड पार्ट। तो सेकेंड पार्ट हम आप लोगों के लिए बहुत ही जल्द जो है लाएंगे, आपके बेहतर तैयारी के लिए, आपके बेहतर रिवीजन के लिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए और एल जी आर स्टडी देखते रहिए।